22 जनवरी को भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के पहले अयोध्या में नया नया आगाज हो रहा है। नमस्कार, मैं विष्णु प्रभाकर हूं, आप सबका Gaon Wale Reporter और मौजूद हूं अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। हमारे पीछे ये शानदार दिव्य भव्य अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट आप सबको दिख रहा है और इसका जो रूप देखेंगे, आकार देखेंगे तो आप सबको त्रेता युग का वह युग याद आ जाएगा, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन किया गया है, जो इसका व्यू दिया गया है, कहीं ना कहीं उसी युग से भगवान राम के जीवन काल से, उनके जीवन काल के समय का जो दृश्य हुआ करता था, उसी हिसाब से जो है इसको जो है डिज़ाइन किया गया है और उसी हिसाब से जो है इसका रूप आप सबको दिख जाएगा। और डोमेस्टिक फ़्लाइटों का चलन शुरू हो गया। इंडिगो ने शुरुआत किया है। आ, समय के अनुसार तीन बज के पंद्रह मिनट से इसी महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से अयोध्या से मुंबई के लिए फ़्लाइट और मुंबई से अयोध्या के लिए फ़्लाइट की शुरुआत हुई और कहीं ना कहीं यह अब और ख़ास हो जाएगा अयोध्या के लिए कि जब कनेक्टिविटी हो जाएगी, हवाई कनेक्टिविटी हो जाएगी, डोमेस्टिक कनेक्टिविटी, अंतर्राष्ट्रीय कनेक्टिविटी हो जाएगी, तो मुझे लगता है कि अयोध्या के डेवलपमेंट में एक बड़ा आ, रोल अदा करेगा अयोध्या का महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। आप सब ये नज़ारा देखिए, व्यू देखिए और बड़ी संख्या में लोग, युवा यहाँ पे फ़ोटो क्लिक कराने आ रहे हैं, तमाम पैसेंजर भी आ रहे हैं क्योंकि एक फ़्लाइट अभी आई है और एक फ़्लाइट गए भी है। तीन बज के पंद्रह मिनट की फ़्लाइट थी जो अयोध्या से जो है मुंबई गई है और एक फ़्लाइट आई भी है, लगभग चार बजे का समय हो रहा है। तो इसका पूरा व्यू देखिए और समझिए और जो इसका डिज़ाइन आप देखेंगे आपको एकदम अलग लगेगा और अयोध्या के डेवलपमेंट में एक बड़ा रोल निभा सकता है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। आपको बताते चलो कि 22 जनवरी को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पे आएंगे और यहीं से जो है बाई रोड भगवान राम का जहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, जहाँ पे भव्य दिव्य मंदिर बन के तैयार हो रहा है, वहाँ पे प्रधानमंत्री पहुँचेंगे और इस पूरे कार्यक्रम की अगुवाई जो ट्रस्ट है उनसे अलग-अलग जो सदस्य हैं वो करेंगे और खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस पूरे कार्यक्रम की अगुवाई करेंगे, प्रधानमंत्री का स्वागत करेंगे, क्योंकि उसी लिए तैयारियां भी जोरों शोर से हो रही है। जो कुछ काम अभी अधूरे हैं, पीछे देख रहे हैं, लगातार युद्ध स्तर से काम हो रहा है और प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए भी यूँ कहें तो यह कहना गलत नहीं होगा। अयोध्या को और जो है सजाया जा रहा है और संवारा जा रहा है और ख़ास ऐतिहासिक दिन 22 तारीख भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा का अवसर और पुनः राम महलों में विराजेंगे और तमाम हस्तियां, देश की तमाम हस्तियां, अलग-अलग प्रदेशों के मुख्यमंत्री, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी के नेता इसी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पे आएंगे और उसके बाद बाई रोड जो है वह मंदिर स्थान पे जहां पे विधि विधान द्वारा पूजा पाठ द्वारा कार्यक्रम होगा, उस कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। तो अयोध्या की खास खबरों पे हमारी नज़र बनी रहेगी। आपको बस करना है Gaon Wale Reporter को सपोर्ट करना है, फॉलो करना है, यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना है और प्यार, प्रेम, आशीर्वाद ऐसे बना रखिए।